Hello students, पिछले वीडियो में हमने ईवीएस का ऑल एनिमल्स आर डिफरेंट ये वाला लेसन पढ़ा था, फर्स्ट लेसन। अभी हमें उसके क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने हैं। ओके, तो इसके लिए आपको वर्कबुक निकालना होगा। वर्कबुक का पेज नंबर 48। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, answer the following questions. Okay, first question है, which are the animals that carry heavy loads. ऐसे कौन से एनिमल्स हैं जो, अ, जो ज़्यादा वजन उठा सकते हैं या फिर हम उनका इस्तेमाल ज़्यादा वजन उठाने के लिए करते हैं। ओके, तो आंसर में हमें लिखना है एनिमल्स लाइक हॉर्सेस। हॉर्सेस मतलब जो घोड़े होते हैं उनको हम हॉर्सेस बोलते हैं, आपको पता है। डोंकीज एंड एलिफेंट्स। ओके, तो ये जो तीन एनिमल्स हैं ये, आ, हम हेवी लोड्स उठाने के लिए, आ, इनको हमेशा इस्तेमाल करते हैं। सेकंड वाला है name the animals that have shell as their coat. ऐसा कौन से एनिमल्स हैं जिनके, अ, शरीर पर शेल होता है, वही उनका कोट होता है। ओके, तो शेल किसके एनिमल में होता है? आ, मैंने लेसन में आपको ये सिखा दिया था, अगर आपने वो मेरा वीडियो नहीं देखा है तो आप एक बार वो वीडियो देख लीजिएगा। ऑल एनिमल्स आर डिफरेंट ये वाला लेसन मैंने उसमें आपको पढ़ाया है। तो चलो हम देखते हैं कि कौन से कौन से एनिमल के शरीर पर शेल होते हैं। तो आंसर में हमें लिखना है animals having shells are tortoise, crab, lobster and snail. Okay, ये जो चार एनिमल हैं तो ये एनिमल के शरीर के ऊपर ऐसा टफ शेल होता है। थर्ड वाला क्वेश्चन हमारा है what is the body movement of a snake called. Okay, snake आपको पता है कैसे चलता है, ऐसे ऐसे चलता है स्नेक सरक सरक के, तो उस बॉडी मूवमेंट को हम क्या कहते हैं? The body movement of a snake called slither. Okay, slither मतलब क्या? सरक सरक के चलना। ओके, तो फोर्थ वाला क्वेश्चन है why are the coats of animals different. Okay, जो एनिमल्स होते हैं सब, तो वो एनिमल्स के कोट्स जो होते हैं, ये मैंने लेसन में आपको अच्छे से समझाया था कि एनिमल के शरीर के शरीर जो होता है वो अलग-अलग क्यों होता है, डिफरेंट क्यों होता है। किसी का शरीर ऐसा तो किसी का ऐसा, किसी के शरीर पर बाल, किसी के शरीर पर शेल, किसी के शरीर पर कुछ ऐसा क्यों होता है, तो वो मैंने आपको लेसन में अच्छे से समझा दिया है। तो आंसर में हमें लिखना है अभी the coats of animals different because Due to the climate and weather okay वो जिस क्लाइमेट में रहते हैं, जिस हवामान में रहते हैं, जैसी भी क्लाइमेटिक कंडीशन वहाँ की होती है, उस तरीके का स्ट्रक्चर उस एनिमल का होता है और वहीं पे वो खुद को एडॉप्ट कर लेते हैं। ओके वही उनका हैबिटेट बन जाता है। ओके तो चलो हम फिफ्थ क्वेश्चन के पास आते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन हमारा है write the coats of this animals अभी हमें ऊपर वाले जो कलर वाले बॉक्स है, उसमें सारे एनिमल्स के नाम दिए हैं। नीचे हमें उनका शरीर पर कौन सा कोट है या फिर उनका शरीर कैसा है तो उस, वैसा हमें नीचे लिखना है, ओके? तो नीचे फ़र्स्ट वाला हमें दिया है पॉर्क्यूपाइन, ओके? तो इसका शरीर के ऊपर स्पाइंस होते हैं, ओके? ये हमने लेसन में ये भी हमने पढ़ लिया था। जेबरा के शरीर आप देखोगे, जेबरा की बॉडी कैसी होती है, उसके बॉडी पर ऐसे स्ट्रिप्स होते हैं जैसे टाइगर के ऊपर होते हैं। स्नेक के शरीर पर स्केल्स होते हैं, ओके? उसकी त्वचा ही वैसे ही होती है, बॉडी स्किन उसकी वैसे ही होती है। बियर के शरीर पर फर मतलब छोटे छोटे बाल होते हैं, क्रोकोडाइल के ऊपर स्केल्स होते हैं, ओके? अगला हमें पढ़ना है फिल इन द ब्लैंक्स. तो फ़र्स्ट वाला हमें लेना है a dog dash dash the house. अभी हमें लेसन में हमने देखा कि ये सारे जो फिल इन द ब्लैंक्स है ये सेम लेसन के ही दिए हुए हैं। तो वैसे ही अगर आपने लेसन पढ़ा होगा अच्छे से तो आपको ये फिल इन द ब्लैंक्स लिखते आएँगे, ओके? तो फ़र्स्ट है a dog guards the house, okay? Second है animals having feathers are called birds. Jin animals को फिदर्स होते हैं मतलब ऐसे पंख जैसे होते हैं तो उनको हम बर्ड्स बोलते हैं। थर्ड है animals help us in many ways, okay? Animals हमें हर तरीके से मदद करते हैं। फोर्थ है a cat keeps the mice away, okay? Cat अगर हमारे घर में हो बिल्ली तो वो चूहो चूहे से हम दूर रह सकते हैं, ओके? चूहे से हमें वो दूर रखती है। फिफ्थ वन है animals that help us in the field are oxen and buffaloes. हमें जो भी खेती वगैरह है उस फील्ड में हेल्प करने के लिए ऑक्सन और बफेलो ये दो टाइप के जो एनिमल है वो हमेशा मदद करते हैं। तो चलो हम नेक्स्ट क्वेश्चन के पास आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है स्टेट ट्रू और फॉल्स, ओके? अभी सही और गलत हमें लिखना है। ट्रू मतलब सही, फॉल्स मतलब गलत, ये पता है आपको। फर्स्ट वाला है अ सील ग्लाइड्स। सील जो होता है वो कैसे चलता है, ग्लाइड्स, ओके? तो ये ट्रू है। सेकंड uh, वाला है skin of camel is use to make leather products, okay? Camel आपको पता है जो डेजर्ट में मिलता है, तो कैमल की जो त्वचा होती है वो उससे हम क्या बनाते हैं? तो लेदर के प्रोडक्ट्स बनाते हैं। तो ये सही है, इसलिए यहाँ पे लिखा जाएगा ट्रू। थर्ड है rhinoceros help us by carrying heavy load. तो राइनोसेरोस जो होता है तो वो हमें किस तरह से हेल्प करता है? तो हेवी लोड उठाने के लिए हेल्प करता है, तो ये गलत है, इसलिए यहाँ पे लिख देंगे फॉल्स। फोर्थ नंबर है polar bear has fur as its body coat. Polar bear जो कोल्ड में हमें पाया जाता है, ठंडी में पाया जाता है, ठंड जहाँ पे होगी वहाँ पे, तो ये जो एनिमल है ये इसका जो बॉडी कोट है, टेक्सचर जो है बॉडी का, उस पर छोटे छोटे बाल होते हैं, फर मतलब छोटे छोटे बाल, तो ये सही हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे रख देंगे हम ट्रू। फिफ्थ वन है a fish swims by using its feathers. Fish जो होती है वो स्विमिंग कैसे करती है पानी में, तो उसको यहाँ पे बोला गया है कि उसके पंख से वो करती है, तो ये तो गलत है, इसलिए यहाँ पे हम लिख देंगे फॉल्स। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया है, ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, पजल है ये एक, अगर आपको खेलना है तो आप खुद से खेल सकते हो, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार खेल के बता देती हूँ। ओके, अभी हमें यहाँ पे पूछा गया है कि complete the puzzle with the help of the given clue. हमें नीचे जो क्लू दिए हैं, ये देखो यहाँ पे जो हमें टेन इलेवन क्लू दिए हैं, तो सॉरी थर्टीन है ये, तो थर्टीन जो क्लूज है इसके हिसाब से हमें यहाँ का पजल जो है वो सॉल्व करना है। तो चलो हम फर्स्ट वाला स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वाला हमें दिया है puzzle, big animal that has one horn. Okay, ऐसा एनिमल जिसमें हॉर्न आपको पता है, तो वो उसके इस पर होता है, नाक पर हमेशा। ओके, उसको एक हॉर्न होता है, तो एक हॉर्न वाला तो एक ही एनिमल है, वो है राइनोसेरोस। ओके, तो यहाँ पे हम लिख देंगे राइनोसेरोस फर्स्ट वाले के बॉक्स में, जिस तरह से मैंने लिखा है। ओके, सेकंड वन है this animal has a long trunk. Okay, trunk तो एक ही एनिमल को होता है, वो एलिफेंट को। ओके, ये तो आपको पता है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे एलिफेंट का स्पेलिंग यहाँ तक आ गया। तो राइनोसेरस से तो हमें ये वाली हिंट मिल गई टू की। अभी हम देखेंगे थ्री वाला। ओके, तो थ्री वाला है, थर्ड वाला, this animal has a very long neck. ये जो एनिमल है इसका जो नेक है आ, तो गर्दन बहुत बड़ी होती है उसकी। तो थर्ड वाला तो ये तो एक ही एनिमल है, ये भी जिराफ। तो यहाँ पे हम जिराफ का स्पेलिंग लिख देंगे और यहाँ से हमें लिंक लग गई तो यहाँ पे हमारा मतलब करेक्ट है, ओके। तो चलो हम अभी फिफ्थ वन ले लेते हैं या फिर एट वाला ले लेते हैं ताकि यहाँ पे भी हमें कुछ लिंक मिल सके, ओके। तो एट वाला है lives in a cold region, okay. कहाँ पे रहता है वो? ऐसा एनिमल जो ठंडी, कोल्ड मतलब ठंडे प्रदेश में रहता है। तो ये तो ऐसा एनिमल है बहुत सारे, लेकिन हमें जहाँ पे, यहाँ पे लिखना है पेंगुइन, ओके, क्योंकि यहाँ पे लास्ट वाला जो है एन है, तो इससे हमें पेंगुइन एक हिंट मिल जाती है, ओके। तो ये तो हो गया कंप्लीट। अभी इससे हमें फिफ्थ वाले की हिंट मिलेगी, तो चलो आते हैं हम फिफ्थ वाले के ऊपर। दिस एनिमल लव्स बनाना, तो ये तो आपको अच्छे से पता है कि केला सबसे ज्यादा किसको पसंद है? यस, मंकी को, ओके। तो यहाँ पे हम लिख देंगे मंकी का spelling, M O N K E Y monkey, okay. तो ई यहाँ पे हमें एक हिंट मिल गया। अभी हम देखेंगे ट्वेल्व वाला, striped animal that looks like a horse. हमने लेसन में पढ़ा था कि कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जिनकी शैडोज बहुत मिलती जुलती है, लेकिन वो एनिमल वो नहीं होता, ओके। हम कहते हैं उसको हॉर्स, लेकिन वो निकलता है जेब्रा। तो कुछ ऐसा ही इसमें क्लू दिया है, strip animal that looks like a horse, horse की तरह उसके भी शरीर पर ये होते हैं, ओके। तो ऐसा होता है, वो हॉर्स की तरह दिखता है लेकिन उसके शरीर पर क्या होते हैं, स्ट्रिप्स होते हैं, तो वो जेब्रा ही है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे जेब्रा। अभी नाइन्थ वाले के यहाँ पे टी हमें मिल गया है, तो नाइन्थ वाला हम देख लेते हैं। नाइन्थ वाले में क्लू हमें बताया है slow moving and has a shell. ऐसा कौन सा एनिमल है जो धीरे धीरे चलता है बहुत और उसके ऊपर शेल होता है? तो सबसे धीरे चलने वाला तो एक ही है, टर्टल, ओके। तो टर्टल हम यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद हमें आना है सेवन पे। अभी यहाँ पे टी का क्लू हमें मिल गया। आपको समझ रहा है ये कैसे मैं कर रही हूँ? अगर आपको नहीं समझ रहा है तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट कीजिए, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करूंगी, ओके। तो सेवन्थ नंबर पे हमें दिया है some say this animal has nine births. तो ये एक ही है रैट, इसलिए रैट लिखेंगे। फोर्थ नंबर वाला है this domestic animal run fast. ऐसा कौन सा डोमेस्टिक एनिमल है जो बहुत फास्टली दौड़ता है? तो यहाँ पे हमें H O R S C horse लिखना है। फिर सिक्स नंबर पे ओ हमें मिल गया। सिक्स नंबर पे है मैंस बेस्ट फ्रेंड डॉग है, तो डी ओ जी डॉग लिख देंगे।
उसके बाद आना है थर्टीन नंबर पे the fastest animal on the earth तो वो है चित्ता। इलेवन नंबर पे है टर्टल से एल हमें मिला है। तो किंग ऑफ़ द जंगल हमें पता है किंग ऑफ़ द जंगल कौन है? जंगल का राजा कौन होता है? लॉयन। तो हम यहाँ पे लिख देंगे एल से लॉयन हो जाएगा ये। ओके तो इस तरह से तो हमने सारे के सारे सॉल्व कर लिए। अगर कुछ बच गया हो भाई तो आप वो खुद से भी सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पे खुद से सॉल्व कर सकते हो। अगर कोई आई थिंक मेरे ख्याल से टेन नंबर का बच गया है हमारा। Has big ears and likes to hop okay जिसके बहुत बड़े बड़े कान होते हैं और बड़े मतलब ठीक है ठीक ठाक। और वो क्या करता है हमेशा हॉप मतलब कुत्ता रहता है। तो ऐसा कौन सा है एनिमल तो वो एक ही है। कौन सा है? रैबिट ओके तो यहाँ पे हमें रैबिट हम लिख देंगे। तो इस तरह से हमने ये वाला जो क्विज था, ये पजल था, ये अच्छे से सॉल्व कर लिया। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया है identify the different body coats of the animals put the numbers in the respective columns okay तो सारे एनिमल्स जो भी यहाँ पे दिए हैं नंबर्स ट्वेल्व एनिमल टोटली हमें यहाँ पे दिख रहे हैं। तो इस, इन एनिमल्स के बॉडी कोट्स कैसे हैं मतलब उनका बॉडी का टेक्सचर कैसा है बॉडी कैसी होती है उनकी तो ये तो हम लेसन में अच्छे से पढ़ चुके हैं, फिर भी एक बार एक क्वेश्चन में हम देख लेते हैं ओके तो फ़र्स्ट वाला एनिमल जो हमें दिया है, वो हेन है। तो सबसे पहले तो नीचे हमें देखना है। नीचे हमें कुछ इस तरह से कॉलम दिए हैं, आपको दिखाई दे रहे होंगे। शेल वाले जो दो एनिमल हमें दिए हैं तो इन सर्कल के बीच में उनके नंबर्स हमें लिखने हैं। थिक स्किन वाले जो हैं, उनके नंबर्स लिखने हैं। फर वाले हैं और फिदर्स वाले, स्केल वाले और हेयर वाले, ओके? तो जिनका बॉडी टेक्सचर जैसे होगा, उनके हिसाब से हमें यहाँ पे उनके नंबर्स लिखने हैं, ओके? तो सबसे पहले है शेल वाले। तो शेल वाले में शेल वाले में अगर हम देखें तो यहाँ पे टू नंबर का जो एनिमल है उन, उसके ऊपर शेल है। तो वहाँ पे हम शेल वाले में टू नंबर यहाँ पे लिख देंगे नीचे इस तरह से। और फिर जो सेवेंथ नंबर वाला जो है उसके बॉडी के ऊपर भी क्या है आ, शेल है टॉर्टोइज तो इसको भी हम सेवन नंबर यहाँ पे लिख देंगे। और नेक्स्ट हमें दिया है आ, किस एनिमल किन एनिमल की बॉडी थिक होती है उनकी स्किन क्या होती है बहुत ही थिक होती है।
तो मोटी होती है तो वो एनिमल जो है तो ये जो फिफ्थ वाला हमने इसमें पढ़ा है लेसन में, ये जो फिफ्थ वाला एनिमल है एलिफेंट, इसकी थोड़ी आ, मोटी होती है स्किन, देखने से ही पता चलता है हमें। और इलेवन नंबर का जो है राइनोसोरस, तो उसकी भी जो स्किन है वो एकदम थिक होती है, मोटी होती है। तो यहाँ पे फाइव और इलेवन नंबर हम लिख देंगे नीचे, ओके, इस तरह से, ओके। फर मतलब जिनके शरीर पर छोटे छोटे बाल होते हैं तो वो एनिमल कौन से हैं, तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ऊपर रैबिट है छह नंबर के पर, तो छोटे बाल रैबिट के ऊपर होते हैं। और ट्वेल्व नंबर पर आपको दिख रहा है पोलर बियर, तो उसके शरीर पर भी छोटे छोटे बाल होते हैं। तो इस तरह से हम फोर में सिक्स और ट्वेल्व नंबर लिख देंगे, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है, ओके। दिख रहा है आप लोगों को? हाँ ठीक है। तो नेक्स्ट है फिदर्स। फिदर्स किनके शरीर पर होते हैं? फिदर्स मतलब आपको पता है छोटे छोटे पंख, तो पंख वाले तो ये एक है तोता और दूसरा पैरोट और दूसरा है यहाँ पे ऊपर हेन वन नंबर पे, ओके। तो वहां पे हमें फिदर्स में वन और एट नंबर लिख देना है, ओके। नेक्स्ट हमें दिया है S C A L E S scales, किनके शरीर पर स्केल होते हैं, ओके, छोटे छोटे स्केल होते हैं, तो वो हमने देखे हैं एनिमल। जैसे कि फोर नंबर पे हमें दिया है यहाँ पे एलिगेटर जैसा, तो वही है। और टेन नंबर पे हमें दिया है स्नेक, ओके। तो इनके शरीर पर क्या होता है, छोटे छोटे स्केल होते हैं। नेक्स्ट है हेयर। हेयर मतलब बाल किनके शरीर पर होते हैं, बड़े बड़े बाल, तो एक तो मंकी है थर्ड नंबर का और दूसरा है नाइन नंबर का लायन, ओके। तो थ्री और नाइन नंबर हमें यहाँ पे नीचे इस तरह से लिख देने हैं, ओके। तो चलो ये भी क्वेश्चन हमने अच्छे से सॉल्व कर लिया। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ये जो क्वेश्चन है बच्चों बहुत ही इजी है, तो एक ही बार हम एक ही बार में अगर हम सारे सॉल्व भी कर लेते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं। आ, इससे हमें हमारी लिंक भी जुड़ी रहेगी और हम नेक्स्ट इसमें भूलेंगे भी नहीं, ओके। और आ, हमारी जो बार बार प्रैक्टिस हो रही है आ, इन जो नेम्स है जैसे उनकी शेल, थिक स्किन वगैरह, ये जो है स्पेलिंग भी लर्न हो रहे हैं और हमें हमें बार बार याद भी करने की उनको ज़रूरत नहीं है। इसलिए हम एक ही बार में अगर सारा सॉल्व कर लेंगे तो हमारा अच्छे से याद भी रहेगा। बस बस थोड़ी सी मेहनत आपको मेरे साथ करनी होगी, ओके। अगर आपको ये ज़्यादा हो रहा है तो आप आधा वीडियो आप देख लीजिए, बाद में आधा वीडियो देख के कंप्लीट कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं।
ठीक है? तो चलो हम नेक्स्ट क्वेश्चन के पास आते हैं। Name the movements of the following animals okay ये जो सारे एनिमल्स हमें दिए हैं, इनके हमें नाम लिखने हैं। तो ये तो बहुत ही इजी है क्योंकि हम ये बार बार अब तक तो पढ़ चुके हैं कि इस एनिमल को क्या कहते हैं, इसका बॉडी कोड क्या होता है, ये क्या करता है ओके तो चलो ये फ़र्स्ट वाला है चीता ओके इससे देख के ही हमें पता चल रहा है कि ये कौन है चीता। तो ये क्या करता है, इसकी बॉडी मूवमेंट कैसी होती है, ये हमें इस क्वेश्चन में लिखना है कि इन सारे एनिमल्स की बॉडी मूवमेंट्स कैसे हो, होती है, ये चलते हैं क्या करते हैं तो चलो हम लिखते हैं। तो चीता क्या करता है तो ये दौड़ता है ओके तो यहाँ पे लिख देंगे हम अ चीता रन्स ओके रन मतलब दौड़ना। नेक्स्ट जो पिक हमें दी है वो है स्नेक की। तो स्नेक क्या करता है? स्नेक दौड़ता है क्या? नहीं, स्नेक सरक सरक के चलता है। तो स्नेक अ स्नेक स्लिथर्स ऐसा इस तरह से यहाँ पे लिख देंगे। नेक्स्ट हमें दिया है हॉर्स। हॉर्स क्या करता है? तो हॉर्स ज़ोर ज़ोर से क्या करता है? दौड़ता है, इसलिए यहाँ पे लिख देंगे a horse gallops. Okay, next next picture हमें दी है एक कैट की। तो कैट हम लिख देंगे a cat leaps. Okay, next है सील की पिक्चर हमें दी है। स्लीप सील भी सरक सरक के चलती है, इसलिए यहाँ पे उसको अलग ये है अ सील ग्लाइड्स। ओके, नेक्स्ट जो दी है वो है फिश। फिश का हमें पता है अच्छे से, फिश क्या करती है? स्विमिंग करती है पानी में, इसलिए यहाँ पे लिख देंगे अ फिश स्विम्स। ओके, अभी देखते हैं डक का। तो डक क्या करता है? वेडल्स उसको बोलते हैं, जैसे वो चलता है उसके चलने को बोलते हैं वेडल्स। ओके, अ डक वेडल्स। ये स्क्विरल है, स्क्विरल चढ़ती है पेड़ के ऊपर, इसलिए यहाँ पे लिख देंगे अ स्क्विरल क्लाइम्स। ओके, नेक्स्ट है मिलीपेड। तो मिलीपेड क्या करता है? क्रॉल्स, उसके चलने को मूवमेंट्स को बोलते हैं क्रॉल्स, इसलिए यहाँ पे लिख देंगे अ मिलीपेड क्रॉल्स। ओके, तो इस तरह से ये वाला भी क्वेश्चन हमने बहुत ही अच्छी तरीके से सॉल्व किया और समझ भी लिया है। तो चलो बच्चों, हमने वर्कबुक के तो सारे क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व कर लिए। अभी हमें निकालना है एक्टिविटी बुक का first lesson, all animals are different. कुछ नहीं करना है इसमें, बस दो ही क्वेश्चन है जो कि बहुत ही इजी है और मज़ेदार भी है, इसलिए मैंने ये इसी वीडियो में ले लिया ताकि हमें नेक्स्ट वीडियो की परेशानी ना हो। ओके, तो इसमें दिया है हमें कलर द मिसिंग एनिमल्स. ये सारे जो एनिमल्स आपको दिख रहे हैं, इनकी सिर्फ छाव आपको दिख रही होंगी, तो इन सारे एनिमल्स को आपको सिर्फ कलर करना है उनके कलर के हिसाब से। ओके, बस इतना ही आपको करना है इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बोला है make a bear mask. Okay, आपको एक बियर मास्क बनाना है। Take a paper plate and colour it in brown. आपको एक पेपर प्लेट लेनी है, उसमें आपको ब्राउन कलर लेना है and allow it to dry और ओके तो ड्रॉ टू आईज सबसे पहले आपको दो आँखें निकालनी है उसकी, फिर ईयर्स निकालने हैं कान, फिर नोज़ उसकी नाक निकालनी है और फाइनली माउथ ओके और उसका मुँह निकाल देना है जिस तरह से इस पिक्चर में दिया है। Finally make two holes at both the slides फिर उसके बाद उस स्लाइड में आपको दो होल बनाने हैं and tie to the threads और डोरी डोरी से उसको बाँध देना है। Okay show this bear mask to your family members and tick correct ear okay आपको ये बियर मास्क जो है वो बना के यहाँ पे करेक्ट टिक कर देना है। बस इतना ही आपको करना है। नेक्स्ट पेज पर हमें देखना है। नेक्स्ट पेज पर हमें पूछा गया है all the animals in the jungle are worried they lost their tails they finally manage to find them in the sticker page but they need help in the putting them properly on their backs can you help them out आपको सारे एनिमल ये जो सारे दिखाई दे रहे हैं तो इनकी टेल नहीं है, पूछ नहीं है तो बैक साइड पे आपको इसकी टेल दिए हैं। तो जिस तरह से मैंने पिक्चर में आपको दिखाया है, उस तरह से आपको भी उनकी टेल लगानी है। तो ये जो सारे एनिमल्स हैं, ये बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं क्योंकि ये अपनी अपनी पूंछ जंगल में भूल गए या फिर इन्होंने घुमा दी है। तो प्लीज़ इसकी पर, इनकी परेशानी दूर कर दो भाई। आ, इनकी जो पूछे हैं वो इनको वापस ला दो। तो इनकी पूछे आपको मिलेगी बुक के बैक साइड में ओके? तो पीछे से मैंने उनकी सारी जो पूछे हैं वो निकाल ली है और इनको लगा के उनकी परेशानी दूर कर दी है ओके? तो उसी तरह से आपको भी लगाना है ओके? तो स्किन से मैच करके जिस तरह से मैंने इनकी पूछे लगाई है तो उस तरह से आपको भी लगानी है। ये देखो बिल्ली की, ये टाइगर की है, ये देखो क्रोकोडाइल, ये जो है डोंकी की है, ये फ़िश का है। ये देखो सारे जो है पिकॉक की तो आपको पता है, स्नेक का भी पता है, तो सारे के सारे मैंने लगा दिए हैं। तो आप, आपको भी इसी तरह से लगाना है। ओके तो अगर आपको मेरे वीडियो में क्वेश्चन सॉल्व करने में मज़ा आया, आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तब तक के लिए बाय बाय।